सान पाड़ा में पांडरंग आमले का शिव जैनती उत्सो कारिकरम में प्रभाग छेतर के सेक्रो लोग वे शामिल पोले जैन प्रकश से मॉच्छ अहर रहा कलो के से माधर जैन पांडर्भू के रहिए मातरम पांडरे के जैन पांडर्भा छेतर की जैन सेट फाने शामिल नविम्बई के सानपाड़ा में बीजेपी के युवा नेता पांडरंग आमले द्वरा आठ छत पतिर श्रीवाजी महराज का जैनती उत्सो आयुजित किया गया इस औसर पर सेक्रो नागरी मुझूद थे यहाँ पांडरंग आमले ने महराज के आराद द्वर्चत पतिर श्रीवाजी महराज की प्रतिमा परकुस बहार चड़ा कर उनका अभिवादन किया सान पराप राग छेतर के भावी बीजेपी प्रत्यासी पांडरंग आमले ने कहा के श्रीवाजी महराज हमारे दिलों में बस्ते हैं और इसलिए उन्हें मानवंदना देने के लिए जैनती उत्सो आयुजिन किया गया उन्होंने नागकों से श्रीवाजी महराज से प्रेना लेने की भी बिल्की हमारे आमले साब जो है वाड करमांग 76 के इच्छु कुमेदवार है और उन्होंने यहाँ पे शिव जेन्ती का कारेकर्म रखा था शाड़े बान दिया गया तो हमें बहुत बड़ी कुछे कि है एक जगह मिली महाराष्ट की संस्कृति है यह आमले सामने यहां पर जिन्दा की तो मुझे बहुत अच्छा लगा महाराष्ट की संस्कृति है यह आमले सामने यहां पर जिन्दा की तो मुझे बहुत अच्छा लगा महाराष्ट देवत शत्रपति शिवाजी महाराष्ट आज हर एक हिंदू के रुदय में बसे हुए है और उनकी आग जैन्दी है इसी के लिए हमने आज बड़े बैमाने पे सानपड़ा प्रभाक्रमांग श्यात्तर में हमने शिव जैन्दी का यह प्रोग्राम किया हुआ है इस प्रोग्राम के लिए आज बच्चों से लेके महिला है हमारे युवक बहुत पैमाने पर आज आए हुए है और सुबह से हम लोग ये शिव जैन्दी का उत्तो मना रहे है शिव जैन्दी के उत्तो के लिए हमने स्पेशली यहाप पारंपारिक तरीके से फेटा सबने प प्रतिमा है उनकी पूझा अर्चा की और उसके बाद सब लोगों ने यहाँ पे शिव जैन्दी का ये जो उस्तव है बहुत प्यार से और दिल से मनाया हुआ है बेला पर विदान सभा की आमदार मंदताई मात्रे उनके मारकदशन से ही हम लोग यहाँ पे जितने भी उपक कर रहे है और उसी उपकरम का एक भाग है हमने आज यहाँ पे शिव जैन्दी का ये जो प्रोग्राम में इतने बड़े पहिमाने पर मनाया है और हम लोग यही चाते है कि मंदताई मातर यान इनका अश्रिवाद हमारे सर पे हमेशा इसे ही रहे और उनके माध्यम से हम अश्रिवाद हम लोग यहाँ पे करते जाते रहेंगे और उनका मार्गरेशन हमारे साथ हमेशा रहेगा लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए टीवीवन इंडिया को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकोन को दबाना मत भूले